50.6 पैस्ते पर क्लिक ला सकते हैं जैसे कि मैं करता हूं और आप यहां पर देख भी सकते हो, right? You are an affiliate marketing, you do dropshipping, you sell your own product, no matter what you do, right? आप अगर freelancing भी करते हैं, तो आपको जरुष पढ़ती है Instagram ads, because आज के समय पे Instagram पे 1 billion plus active users है, right? 1 billion plus active users है, वो भी monthly. तो आपको जरुष पढ़ेगी ही पढ़ेगी, अगर आप internet business में हो, Instagram ad की. Guys, हुआ यह वीजिए जिन्होंने की, मिला एक अपने client से, जिसे मैंने close किया, बड़ उससे पहले उसने Instagram ad को प्राइगिया था, और उसने एक ad रन की, की अपने business के लिए, right? उस ad में उसका जो CPC होता है, मतब per click through rate से होता है, मतब कि जितना भी उसने click होता है, उसकी आपसे पैसा लगता, अगर आप ads के बारे में जानते होगी, Facebook ads के बारे में नहीं जानते हो, तो मैंने उसे बात किया और उन्होंने बताया है कि मेरा per click जो conversion rate है, वो आ रहा है, 6 रुपए, 7 रुपए, even 12 रुपीज, right? और जो है, बहुत जादा वो spend कर रहा है, and then मैंने उनका ad check किया, and I found it's totally shocked, right? Then, मुझे लगा कि हाँ, यह चीज़े लोगों को बताने चीए, because लोग भी यही गल्ती कर रहा है, और उनको समझ में आ रहा है कि कहा वो गल्ती कर रहा है, कैसे उनका CPC बढ़ जा रहा है, और वो कैसे इस चीज़ को कम करके 0.5-0.6 पैसे पैसे और क्लिक लाफ करें चैसे कि मैं करता हूँ, और आप यहाँ पर सेख भी सकते हो, right? मेरे हर एड 0.6, 0.5, 0.8 और मैक्सीमम 2 रूपी, उसने जादा मैं नहीं जाने जुता हूँ, तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, 4 key factors जो आपको help करेंगे, आपके Instagram hats को build करने में, let's go! So guys, जो सबसे पहला factor है, जो आपको बहुत जादा ध्यान रखना है, उसों कहते है music, अगर मैं बात करूँ ऐसे, अगर आपको इसके बारे में जाना है, तो आप प्लीज नीचे क्लिक कीजे लिंक को और इसको देखिये, फिर आपको समझ बारा कि आप कैसे इसे earn कर सकते हैं, या आप कैसे इस चीज़ को कर सकते हैं, अब guys, देखूं ये, Hey what's up guys, if you want to learn something about this, just swipe up and follow me for more and free, So, इसको मुझे लगता है कि आपको difference समझ में आगया है, कि दोनों में कितना difference है, music एक बहुत जादा engaging factor है, जो आपके audience को engage करके रखता है आपके ads के साथ, जब भी आप कोई भी ad create कर रहे हो, चाहे वह आप अपने clients के लिए चाहे, अपने ओन प्रोडक्स के लिए, तो आप उसमें music जरूर add करो, यह मैं नहीं कहता है, यह Facebook business का जो page है, जो Facebook लोगों को बताता है, कि भाई ऐसे ads बनाओ, ऐसे ads बनाओ, हो भी यही चीज़ कहते है, कि music जो है, वो लोगों को बहुत जादा engage कर गई रखता है, जो दूसरी चीज़ है, that is called words, words बहुत जादा impact ढालते हैं, और आपने सुना भी होगा, पुरा affiliate marketing अगर मैं कहूं, तो वो 60% words पे डिपेंड है, कि आप कॉन्स awards कहां पर यूस करते हैं, मतलब कि awards लोगों को attract करते हैं, आपके किसी भी business के लिए, वो कैसी convert हो, sex में ये पूरा डिपेंड करता है, वोड्स को कहां कैसी यूस करता है, because guys, you have only 15 seconds to attract your audience, तो 15 seconds में आप कैसी अपने ads को, लोगों तक पहुचा दो, उनके वीमाद में उतार दो, so guys, see this example, here I made word ad for you, you can see, how I made it, right, कैसे मैंने words का use किया है, कैसे मैंने उसको एक अलग से clarity भी है, कि लोगों को साफ सा words दिखे है, and वो तुरण mesmerize हो जाया है, कि बॉंस आ जाया है, and वो attract हो जाया मेरे ad के लिए, you can see clearly here, right, so guys, you have to use words clearly and focusedly, कि लोगों का attention उस पर जाया है, वो attract हो, और आपका जो भी purpose है उस ads को बनाने का, right, convert करने का, sales करने का, वो fulfill हो, next, guys, जो third है, वो है ad, ad quality आपकी बहुत जादा आछी रहनी छी है, because आपकी पास 15 seconds, only 15 seconds है to attract your audience, so ad quality like आपकी ऐसी होनी चीए, अबर मैं आपको शो करूँ, so guys, आपके ad quality कुछ ऐसी होनी चीए, और यह भी मैंने use किया है, आपने ad के लिए, और यह बहुत ज़्रादा काम किया है, और इससे मुझे आई, 0.8 TTC काफी अच्छा working है, तो आपके प क्वालिटीश होनी चीए, तो ऐसे आपके àड की quality होनी चीए, बिल्कुल high होनी चीए, लोगों को सीधा सीधा दहे कि aap क्या भी आना चाबते हो, और सीधा सीधा दहे कि aap क्या कहना चाबते हो, plus, जो words आपने उने use किया हो, बिल्कुल clear and सखी होनी जिये, next, so guys last in the list और बहुत ज़दा important यही वो चीज़े जो आपको conversion लाकर देती है, तो आपको बिल्कुल धेहार रखना है कि यह जीज बिल्कुल बिल्कुल भी गलत ना हो और इसको बोलते है call to action, आपने मेरे आड में भी देखा होगा कि हमेसा वो ज swipe up टाल सकते हो, जो लोगों को बार बार कहें कि please swipe up, swipe up, swipe up and go to the landing page, go to the website, anywhere जहांबर भी आप लोगों को भीगना चाहते हो ताकि उनका benefit हो by right, वो को सीख पाएं या वो कुछ कर पाएं या आप उनको जो भी देना चाहते हो ले और अपने life में upgrade रपाएं, तो call to action बहुत ब what it is, फिर से मैं याद जिरातों कि क्या चीज़ें आपको add करनी है, किसी भी add में अगर आप best conversion चाहते हो, lowest CPC rate चाहते हो तो आपको ये चीज़े ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़्यादा जलूरी है, पहला है music, दूसरा है add quality, तीसरा है words and चौता है call to action और इन चारों चीज़े बनता है एक perfect add जो आपको काफी अच्छा conversion देता है, प्लस low CPC देता है, मतलब कि कम पैसे में ज़्यादा conversion तो आप अपने add को काफी तेजी से scale कर पाऊंए, तो guys अगर आप और भी सीखना चाहते हो तो इस channel कर दो subscribe, bell icon press करो, like करो उस video को, और और को इस question है तो let me know in the comments and आप उसे वोल्स आपके भी कने कर तकते हो, see you next time, bye-bye, जाहिन